देश की राजधानी दिल्ली में एक नई तरह की चोरी का मामला सामने आया है दिल्ली के बेहत पॉश इलाके जंगपुरा के पाद इस्तिद भोगल में करीब 25 करोड के गहनों की चोरी हुई चोरों ने बड़े शातिराना तरीके से छट को काट कर घटना को अंजाम दिया रिपोर्ट के मुताविक 25 सितंबर की देराच चोरों ने छट काट कर गहनों की चोरी की चोरों ने उम्राव और महावीर जैन के शोरूम में घटना को अंजाम दिया शोरूम मालिक के मुताबिक दुकान में हीरे और सोने के करीब 20-25 करों रुपए की जूलरी रखी हुई थी दुकान जिस मारकेट में है वो सोमवार को बंद रहती है इसलिए सोमवार 25 सितंबर को शोरूम बंद करने के बाद वो मंगलवार 26 सितंबर को वहाँ पहुचे शटर उठाने के बाद उन्होंने जो देखा उसते शोरूम मालिक के होश फाक्ता हो गए शोरूम मालिक के मुताबिक इस शोरूम की पूरी जूलरी गायब थी उन्होंने इसकी जानकारी तुरंती पुलिस को दी सूचना मिलने पर मौके पर पुलिस पहुची और घटना की जाच कर रही है तो सब सीच है इसकी पहले दुबारा पुलिस पहले आपको पीछी से मतलब कहीं तो कोई सुरंग वगरा मिला है क्या वारा इसकी पर चंटी से रस्ता है अल्याओं में चंटी से सब्सक्राइब तो संदे को आपके वराइटी उसके बाद मंदे की चुट्टी होती है संदे के संदे रात में उन्होंने हम होगा क्या बंदे कि चंटी स्माने का सवादी अब आपको शुरूम होते हैं वो भी होता है अलाम भी होता है सब उन्होंने खाट पूट दिया है सब दिश्टर्ब है सब पुझे थे पाथ के ठादिव आपको शुरू को कम रहे हैं यह सब आपको शुरू की कम रहे हैं यह सब आपको